नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 11 मई 2021 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे, दो हिंदू के, एक इंडियन एक्सप्रेस का। सबसे पहले आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस का, सी राजा मोहन का। यूएसए जो अफगानिस्तान से डिपार्ट कर रहा है, इसका साउथ एशिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, मतलब नए ही पॉइंट्स हैं, हमने ऑलरेडी कुछ डिस्कस नहीं किया है जो कुछ आज के आर्टिकल में है। और दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे डिजिटल वर्ल्ड में इनइक्वालिटी से संबंधित, खास करके एजुकेशन सेक्टर में और हेल्थ सेक्टर में। तीसरा इशू हम डिस्कस करेंगे Israel में इजरायली पुलिस और पैलेस्टीनियन प्रोटेस्टर्स के बीच काफ़ी प्रोटेस्ट चल रहे हैं पिछले एक महीने से, और दो तीन दिन पहले तो मुस्लिम्स के लिए जो तीसरे नंबर पे सबसे पवित्र मस्जिद है अल अक्सा, वहाँ पर क्लैशेस देखने को मिले। क्या पूरा इशू है जानेंगे इस आर्टिकल में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट आर्टिकल, यूएसए जो अब अफगानिस्तान को छोड़ के जा रहा है, इसका देखो साउथ एशिया के लिए क्या मतलब है, हम जानेंगे डिटेल से। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये एस्पेक्ट्स हम कवर करेंगे इस आर्टिकल के डिस्कशन में। देखो वैसे अफगानिस्तान जो है वो साउथ एशिया में आता है। सार्क जो ऑर्गेनाइजेशन है साउथ एशियन कंट्रीज़ की, उसमें भी अफगानिस्तान है। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स अफगानिस्तान को मिडिल ईस्ट से और वेस्ट एशिया से रिलेट करते हैं, क्योंकि कन्फ्लिक्ट के कारण अफगानिस्तान में जो कन्फ्लिक्ट चलता रहता है और मिडिल ईस्ट में भी कन्फ्लिक्चुअल सिचुएशन होती है काफ़ी देशों के बीच, इस वजह से कुछ एक्सपर्ट्स अफगानिस्तान को मिडिल ईस्ट से रिलेट करते हैं। अब हो क्या रहा है, यूएसए जो छोड़ के जा रहा है अफगानिस्तान को, इससे हो क्या रहा है, मिडिल ईस्ट में एक वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। क्योंकि देखो 2003 में इराक में भी इंटरवेंशन किया था यूएसए ने सद्दाम हुसैन के रूल को ख़त्म करने के लिए, और वो हो भी गया। इराक में आज के समय में यूएसए की प्रेजेंस तो है लेकिन बिल्कुल नाम मात्र की है, और अफगानिस्तान को तो पूरी तरह से यूएसए अब छोड़ देगा 11 सितंबर से पहले। तो मिडिल ईस्ट में एक पावर वैक्यूम क्रिएट हो जाएगा। काफ़ी सालों से यूएसए मिडिल ईस्ट में था और यूएसए के मेन मकसद थे मिडिल ईस्ट में Israel के इंटरेस्ट को सिक्योर करना, क्योंकि Israel यूएसए का साथी है। यूएसए मिडिल ईस्ट में डेमोक्रेसीज भी प्रमोट किया करता था और यूएसए का एक मेन मकसद ये भी था अपने लिए ऑयल की सप्लाई को इंश्योर करना। बट आज के समय में यूएसए के ये जो मेन प्रायोरिटीज़ नहीं है, यूएसए के पास अपने खुद के ऑयल रिजर्व हैं, तो ये रीज़न यूएसए के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जबकि देखो यूएसए के लिए दूसरे चैलेंजेस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे चाइना का इमरजेंस। तो फिलहाल आज के समय में यूएसए की जो प्रायोरिटी है वो चाइना को काउंटर करने की ज़्यादा है, बजाय कि मिडिल ईस्ट में इन्वॉल्व होना। विभिन्न देशों के बीच लड़ाई होती है तो वहाँ पर लड़ाई खत्म करवाना, डेमोक्रेसीज प्रमोट करना, अपने लिए ऑयल इंश्योर करवाना, ये यूएसए की प्रायोरिटीज नहीं है। तो अब क्वेश्चन ये उठता है, कि मिडिल ईस्ट में जो पावर इक्वेशंस हैं वो किस प्रकार से चेंज हो रही हैं। देखो, अलग अलग देशों की बात की जाती है, हालांकि रशिया और चाइना इनका रोल मिडिल ईस्ट में इंक्रीज हो रहा है, बट देखो यूएसए ने जितना अपने आप को इस रीजन में इस्टेब्लिश किया उतना ये पावर्स नहीं कर पाएंगी। एक फेमस कहावत है कि सुपर पावर बनने के लिए आपके पास पॉलिटिकल विल भी चाहिए। यूएसए के पास ना पॉलिटिकल विल बहुत थी, मतलब ये आसान डिसीजंस नहीं होते। अफगानिस्तान के ऊपर अटैक करना, इराक में इंटरवेंशन करना, तो विल पावर काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, पॉलिटिकल विल थी यूएसए के पास। उतनी पॉलिटिकल विल चाइना, रसिया इनके पास नहीं है। तो यूएसए के द्वारा जो ये वैक्यूम छोड़ा जा रहा है ना पावर का मिडिल ईस्ट में, उसको ये पावर्स नहीं फील कर पाएंगी। इसी वजह से सभी जो देश हैं अपने अपने इंटरेस्ट को देखते हुए एक्ट कर रहे हैं। जैसे सऊदी अरेबिया का एग्जाम्पल लीजिए। सऊदी अरेबिया आज के समय में ईरान के साथ अच्छे रिलेशन इस्टेब्लिश करने को तैयार है। पहले सऊदी अरेबिया को लगता था कि यूएसए है, हम यूएसए की पावर के साथ मिलके ईरान को कंटेन कर सकते हैं। अब सऊदी अरेबिया को लगता है कि यूएसए तो जा रहा है, इसलिए सभी देशों के साथ अच्छे रिश्ते मेंटेन किए जाएं तो अच्छा होगा, अदरवाइज कोई पावर हमारे हमारे साथ मौजूद नहीं है हमारा साथ देने के लिए। इसीलिए सऊदी अरेबिया ने अभी पीस का हाथ बढ़ाया है ईरान की तरफ। इवन सऊदी अरेबिया ने अपने कतर के साथ भी रिश्ते अच्छे कर लिए हैं। बहुत सारे देशों ने Israel के साथ अपने रिश्ते जो हैं वो नॉर्मलाइज कर लिए हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है अब यूएसए मौजूद नहीं रहेगा, अपना अपना देखना है, अपने नेशनल इंटरेस्ट को खुद ही देखना है। इसलिए पावर इक्वेशंस काफ़ी तेजी से चेंज हो रही हैं मिडिल ईस्ट में। आप टर्की का एग्जाम्पल लीजिए। टर्की का जो राष्ट्रपति है ना अर्दगन, वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर होने की बात करते हैं, उनकी ऐसी इच्छा भी है कि मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर मैं बनूं। लेकिन अब टर्की को भी समझ में आ गया है कि हमारी Economy ऐसी नहीं है कि हम दूसरे देशों में जाके मिलिट्री इंटरवेंशन कर सकें। मतलब टर्की को अपना हिसाब किताब पता है कि हमारी Economy इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है नहीं, इसलिए टर्की ने भी पहले टर्की सऊदी अरेबिया को काफ़ी चैलेंज किया करता था। इवन टर्की ने ही खूब ये बात उठाई थी कि जमाल खागोसी जो सऊदी अरेबिया के प्रशासन से नाराज चलते थे, उनका असैसिनेशन सऊदी अरेबिया के द्वारा करवाया गया, तो इससे सऊदी अरेबिया को बहुत ज़्यादा एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा। लेकिन अब टर्की भी सऊदी अरेबिया के साथ पीस इस्टेब्लिश करने को तैयार है। इवन इजिप्ट में मुस्लिम ब्रदरहुड को सपोर्ट किया जाता है टर्की के द्वारा, जिस वजह से इजिप्ट में इंस्टेबिलिटी रहती है। बट अब इजिप्ट के साथ भी पीस इस्टेब्लिश करने के लिए टर्की तैयार खड़ा दिखाई देता है। खैर ये तो देखो हमने मिडिल ईस्ट की बात कर ली, मेन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है साउथ एशिया। अभी तक आपके दिमाग में यही चल रहा होगा, आर्टिकल का नाम ही ये है कि यूएसए के जाने से, अफगानिस्तान से जाने पर साउथ एशिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा। साउथ एशिया से संबंधित ही क्वेश्चन आ सकता है, सीधा सीधा क्वेश्चन आ सकता है, या तो इंडिया से संबंधित कि यूएसए जो अफगानिस्तान को छोड़ के जा रहा है इससे इंडिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, या फिर साउथ एशिया भी आ सकता है कि साउथ एशिया पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा।
देखो, अब यूएसए जा रहा है अफगानिस्तान को छोड़ के, तो पाकिस्तान और इंडिया दोनों चाहते थे कि अफगानिस्तान में यूएसए लंबे समय तक मौजूद रहे। क्यों चाहते थे? इंडिया तो देखो सीधा सीधी बात है कि इंडिया ने काफ़ी इन्वेस्ट किया है अफगानिस्तान के अंदर तीन बिलियन डॉलर से ज़्यादा। तो इंडिया को ये लगता था कि यूएसए अगर रहेगा तो अफगान गवर्नमेंट सत्ता में रहेगी, हमारी इन्वेस्टमेंट सिक्योर रहेगी। इंडिया ये भी चाहता था कि अगर यूएसए चला जाता है तो तालिबान के आने का खतरा है अफगानिस्तान में सत्ता में, तो तालिबान जो है वो इंडिया के अगेंस्ट आतंकी ग्रुप्स का साथ दे सकता है, इस वजह से कश्मीर में इंस्टेबिलिटी पैदा हो सकती है। और अफगानिस्तान के ऊपर अभी जो थोड़ा बहुत इंडिया का इन्फ्लुएंस है अफगानिस्तान की पॉलिसीज के ऊपर, वो भी खत्म हो जाएगा अगर तालिबान सत्ता में आ जाता है। तो इसलिए इंडिया चाहता था कि यूएसए लंबे समय तक अफगानिस्तान में मौजूद रहे, लेकिन अभी यूएसए जा रहा है। बात आती है पाकिस्तान की। <coughs> सॉरी, पाकिस्तान क्यों चाहता था कि अफगानिस्तान में मौजूद रहे यूएसए? पाकिस्तान देखो इसलिए चाहता था क्योंकि जब तक यूएसए पाकिस्तान में है ना, तो फिर यूएसए को पाकिस्तान की आवश्यकता है तालिबान को कंट्रोल करने के लिए कहिए या फिर अफगानिस्तान को ज्योग्राफिकली एक्सेस करने के लिए। लेकिन एक बार अफगानिस्तान को छोड़ के चला गया यूएसए, तो यूएसए को पाकिस्तान की आवश्यकता खत्म हो जाएगी बिल्कुल ही। तो फिर बिल्कुल ही यूएसए पाकिस्तान को इग्नोर मार देगा। इंडिया को देखो फिर भी यूएसए को आवश्यकता है इंडिया की यूएसए को, क्यों? क्योंकि चाइना को कंटेन करना है। वैसे भी इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है, 135 करोड़ का देश है, तो इंडिया के रूप में यूएसए को मार्केट दिखती है। लेकिन पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस बिल्कुल खत्म हो जाएगी यूएसए के लिए, क्योंकि पाकिस्तान अब कुछ दे नहीं सकेगा यूएसए को। इस वजह से पाकिस्तान चाहता था कि यूएसए अफगानिस्तान में मौजूद रहे, कम से कम थोड़ा तो हम यूएसए के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस रखें, लिवरेज रखें, वो लिवरेज खत्म हो जाएगी अभी। तो पाकिस्तान कैसे अब अपने रिलेशंस को कैलिब्रेट कर रहा है, रिकैलिब्रेट कर रहा है, या फिर यूं कहें, जब देखो जम्मू एंड कश्मीर में स्पेशल स्टेटस को रिवोक किया गया ना, तो पाकिस्तान ने अपना पूरा जोर लगा दिया कि जो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन है ये इंडिया को क्रिटिसाइज करे, कुछ एक्शन ले। लेकिन इस ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ एक्शन लिया नहीं, और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो सऊदी अरेबिया लेड है। तो पाकिस्तान फ्रस्ट्रेट हो गया। पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने इवन ये भी कह दिया कि एक अलग से अलायंस बनाएंगे जिसमें लीडर होंगे टर्की, मलेशिया। इससे सऊदी अरेबिया और यूएई ये चिढ़ गए एकदम से। इन्होंने पाकिस्तान को दिया अपना लोन वापस मांग लिया कि आप हमें लोन अपना लौटा दीजिए। तो उसके बाद से ना पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है ना, वो सऊदी अरेबिया में कई बार चक्कर लगा चुके हैं सऊदी अरेबिया के साथ रिश्ते सुधारने के लिए, सॉरी कहने के लिए, सिंपल देसी भाषा में बोलें कि भैया हमसे गलती हो गई। तो अब जाके सऊदी अरेबिया थोड़ा पाकिस्तान के साथ रिलेशन ठीक कर रहा है।
क्योंकि सऊदी अरेबिया को भी लगता है यूएसए के जाने के बाद हमें पाकिस्तान की आवश्यकता पड़ सकती है, क्योंकि पाकिस्तान के पास आर्मी है, मिलिट्री है, जिसका फ़ायदा ले सकता है सऊदी अरेबिया फ्यूचर में, ऐसा सऊदी अरेबिया को लगता है। इसी वजह से पाकिस्तान के जो प्रधानमंत्री है वो सऊदी अरेबिया की यात्रा पर गए थे पिछले हफ्ते रिलेशंस को ठीक करने के लिए, जो पास्ट में इनके फॉरेन मिनिस्टर ने बड़ी बड़ी स्टेटमेंट दी थी उससे जो नुकसान हुआ उसको ठीक करने के लिए। अब देखो दिक्कत क्या है पूरे साउथ एशिया को, तालिबान अगर आ जाता है अफगानिस्तान की सत्ता में, क्योंकि तालिबान तो देखो कंजर्वेटिव ऑर्गेनाइजेशन है, तो साउथ एशिया के अलग अलग कंट्रीज में जो टेरर टेरर ऑर्गेनाइजेशंस है ना, उनके साथ तालिबान अपने संबंधों को मजबूत कर सकता है, उनको हथियार प्रोवाइड कर सकता है, उनको ट्रेनिंग दे सकता है, दूसरी लॉजिस्टिक्स सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है। जैसे इंडिया में टेरर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर में हों या फिर दूसरी जगहों पर हों, उनको तालिबान जो है वो सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है। ये डर है। इवन पाकिस्तान को भी खतरा है, पाकिस्तान में भी काफ़ी सारी टेरर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनको भी तालिबान सपोर्ट प्रोवाइड कर सकता है। तो आने वाले समय में ना साउथ एशिया में इंस्टेबिलिटी, आतंकवाद, एक्सट्रीमिज्म, ये सारी चीज़ें बढ़ सकती हैं अगर तालिबान सत्ता में आ जाता है अफगानिस्तान में। ये सबसे बड़ा खतरा है साउथ एशिया को। तो देखो ये जो चैलेंज है ना टेररिज्म का, ये क्रॉस बॉर्डर है, इसलिए साउथ एशिया के कंट्रीज को आपस में कोऑपरेशन को बल्कि और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहिए इस क्रॉस बॉर्डर चैलेंज से निपटने के लिए। इंडिया और पाकिस्तान ने रिलेशंस को ठीक करने की कोशिश की है पिछले कुछ समय में। आपको याद होगा हमने आर्टिकल डिस्कस किया था कि यूएई के प्रयासों से दोनों देशों ने सीज फायर एग्रीमेंट को रिवाइव किया और वो एग्रीमेंट अभी तक तो चल रहा है, मतलब बॉर्डर पे आपने देखा होगा सीज फायर का एग्रीमेंट जो वायलेशन है वो अभी नहीं हो रहा है। लेकिन ना पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में अभी एक डिबेट चल रही है, क्योंकि पाकिस्तान ने ऐसी ऐसी स्टेटमेंट दे दी है, खास करके पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने, कि जब तक इंडिया जम्मू एंड कश्मीर में स्पेशल स्टेटस को रिस्टोर नहीं करेगा या फिर जम्मू एंड कश्मीर में स्टेटहुड फिर से रिस्टोर नहीं करेगा तब तक हम इंडिया से बातचीत नहीं करेंगे। ऐसी ऐसी बातें पाकिस्तान ने बोल ली हैं। तो फिर अब पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट में ना डिबेट ये चल रही है कि कैसे जम्मू एंड कश्मीर में स्पेशल स्टेटस के इशू को डीलिंक किया जाए इंडिया पाकिस्तान रिलेशन से। अब इस डिबेट का नतीजा क्या आता है वो तो देखने वाली बात होगी, लेकिन अगर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ये तय करती है कि जम्मू एंड कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस है उसे आप अलग कर दो इंडिया पाकिस्तान रिलेशन से फिलहाल के लिए, तो तो दोनों देशों के बीच रिश्ते अच्छे हो सकते हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ये तय करती है नहीं हम तो इंडिया पाकिस्तान रिलेशन की जब भी बात आएगी तो स्पेशल स्टेटस को या फिर स्टेटहुड को रिस्टोर करने की कंडीशन रखेंगे तभी बातचीत आगे बढ़ेगी, अदरवाइज नहीं बढ़ेगी, फिर दिक्कत है। क्योंकि देखो स्पेशल स्टेटस इंडियन गवर्नमेंट फिर से रिस्टोर करेगी जम्मू एंड कश्मीर में, ये तो मतलब ना के बराबर पॉसिबल है।
हाँ, स्टेटहुड फिर से सरकार देगी जम्मू एंड कश्मीर को, ये तो तय है, लेकिन वो भी सरकार पाकिस्तान की कंडीशंस पर नहीं देना चाहेगी कि हाँ पाकिस्तान ने कंडीशन रख दी कि जम्मू एंड कश्मीर में स्टेटहुड आप रिस्टोर करो तभी बातचीत करेंगे। सरकार पाकिस्तान की कंडीशन मानेगी ऐसी कोई संभावना दिखाई नहीं देती है। सरकार अपने आप से जम्मू एंड कश्मीर में स्पेस जो ये स्टेटहुड है वो रिस्टोर करेगी समय आने पर, ऐसा सरकार का स्टैंड है, लेकिन पाकिस्तान के कहने पर करेगी इसकी संभावना नहीं है। तो इसलिए पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट क्या डिसाइड करती है, कैसे इंडिया पाकिस्तान रिलेशन से जम्मू एंड कश्मीर के स्टेटहुड के इशू को डीलिंक करती है, इस पर डिपेंड करेगा कि इंडिया और पाकिस्तान के रिश्ते आगे कैसे बढ़ते हैं। तो ये पूरी चर्निंग हो रही है, इक्वेशंस चेंज हो रही हैं यूएसए के जाने से। तो ये हमने पूरा इशू डिस्कस किया, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल डिजिटल वर्ल्ड में इनइक्वालिटीज से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। ये पॉइंट्स कवर करेंगे हम इस आर्टिकल के डिस्कशन में। क्या कंटेस्ट है? देखो, इस महामारी आने के बाद बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे हैं जिनमें डिजिटलाइजेशन इंक्रीज हो रहा है, जैसे एजुकेशन सेक्टर है, हेल्थ सेक्टर है। लेकिन क्वेश्चन ये उठता है, इन सेक्टर्स में डिजिटलाइजेशन आने के बाद क्या सभी लोग, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, हेल्थ और एजुकेशन को एक्सेस कर पा रहे हैं या फिर नहीं कर पा रहे हैं? राइटर का मानना है नहीं। जिन लोगों के पास पैसे हैं, जो प्रिविलेज्ड हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, चाहे पहले एजुकेशन डिजिटल माध्यम से दी जा रही थी या फिर इन हाउस यानी फिजिकल दी जा रही थी। लेकिन गरीब लोग जो हैं वो काफ़ी प्रकार के चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं, ना सिर्फ हेल्थ सेक्टर में बल्कि एजुकेशन सेक्टर में भी। बात पहले करते हैं एजुकेशन सेक्टर की, उसके बाद बात करेंगे हेल्थ सेक्टर की। नेशनल सैंपल सर्वे का डेटा कहता है 2017 का, रूरल हाउस होल्ड्स में सिर्फ 6% लोगों के पास कंप्यूटर हैं, जबकि अर्बन हाउस होल्ड्स में 25% लोग ऐसे हैं जिनके पास कंप्यूटर हैं। और इंटरनेट फैसिलिटीज़ भी देखो यूनिवर्सल नहीं है, 17% लोगों के पास इंटरनेट फैसिलिटी है रूरल एरियाज में, और अर्बन एरियाज में ये परसेंटेज है 42%। तो सोच के देखिए अभी भी कितने लोग ऐसे हैं, मतलब मेजोरिटी ऑफ लोग तो ऐसे हैं जिनके पास कंप्यूटर नहीं है। हाँ, स्मार्ट डिवाइसेस ज़रूर हैं यानी मोबाइल फ़ोन्स हैं, और कितने परसेंट लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी भी इंटरनेट की एक्सेस नहीं है। फिर भी सरकार बोलती है कि कोई भी ऐसा बच्चा नहीं है जो डिवाइस ना होने की वजह से एजुकेशन से वंचित रह गया हो। महामारी आने के बाद सभी को डिजिटल माध्यम से एजुकेशन मिल रही है, सरकार ये कहती है।
जबकि देखो न्यूज़ में आपने भी पढ़ा होगा कुछ बच्चों ने सुसाइड कर लिया क्योंकि वो एजुकेशन कंटिन्यू नहीं कर पा रहे थे, उनके पास रिसोर्सेज नहीं थे, स्मार्ट डिवाइसेज नहीं थे। ऐसी खबरें आपने भी पढ़ी होगी। इंटरनेट इस पे इंडियन एक्सप्रेस पे एक आर्टिकल आया था, टेलीग्राम में शेयर भी किया था। काफ़ी दुखद ऐसी खबरें हैं, लेकिन सरकार उन्हें रिकॉग्नाइज करने को तैयार नहीं है। इसके अलावा देखो काफ़ी सारी ऑर्गेनाइजेशंस ने मिलकर एक सर्वे कंडक्ट किया, National Council of Education Research and Training यानी एनसीईआरटी, अजीज प्रेमजी फाउंडेशन, ASER, ऑक्सफैम, इन सब ने मिलकर सर्वे कंडक्ट किया और अपने सर्वे में ये पाया 27 से लेकर 60% के बीच बच्चे ऐसे हैं जो ऑनलाइन क्लासेस को एक्सेस नहीं कर पाए। रीजंस कुछ भी हो सकते हैं, जैसे उनके पास डिवाइस नहीं था, शेयर डिवाइस नहीं था, वो डेटा पैक नहीं खरीद पा रहे थे। इसके अलावा भी जैसे इंटरनेट कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम्स देखो अब गरीब लोगों को बहुत आती है, जैसे छोटा सा घर है, एक कमरा किराए पे लिया हुआ है, उसमें तीन चार लोग रहते हैं। अब ऐसी सिचुएशन में ऑनलाइन क्लासेस एक्सेस करने में दिक्कत आती है। इसके अलावा आप गर्ल्स की बात कीजिए, ये ऊपर वाला पॉइंट है कि सिंगल रूम में रहती है 25% इंडियंस, तो अब वहाँ पे कैसे ऑनलाइन एजुकेशन को आप आसानी से एक्सेस कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट, गर्ल्स का एग्जाम्पल आप लीजिए। गर्ल्स से तो ये भी उम्मीद की जाती है पैट्रियार्कल समाज में कि आप थोड़ा घर के काम में भी हाथ बटाओ, तो ऐसी सिचुएशन में एजुकेशन को पहले की तरह कंटिन्यू करना कितना डिफिकल्ट हो जाता है। अब जो लोग प्रिविलेज्ड हैं, जिनके पास पैसे हैं, उनको ये सब दिक्कतें नहीं आती, उनका घर बड़ा है, इंटरनेट की कोई दिक्कत नहीं है, डिवाइसेस की कोई दिक्कत नहीं है, तो दिमाग सेम है, चाहे वो गरीब हो अमीर हो, लेकिन आपके पास पैसे हैं, आप प्रिविलेज्ड हो, इसलिए आप आगे निकल जाओगे, ऐसा राइटर बोलना चाहते हैं। पीयर लर्निंग का एग्जाम्पल दिया जाता है। कॉलेज में स्टूडेंट्स, स्कूल में स्टूडेंट्स एक दूसरे से काफ़ी कुछ सीखते हैं, पीयर प्रेशर भी होता है सीखने का, लेकिन कॉलेज नहीं लग रहे हैं तो इसलिए पीयर लर्निंग का जो एडवांटेज पहले स्टूडेंट्स के पास हुआ करता था, वो एग्जाम्पल, वो एडवांटेज जो है वो अभी के लिए मिसिंग है जब ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं। तो ये तो हमने बात की एजुकेशन सेक्टर की, अब बात करते हैं हेल्थ सेक्टर की। वैसे भी देखो इंडिया का जो एक्सपेंडिचर है हेल्थ सेक्टर पर काफ़ी कम है, ऑलमोस्ट 1% ऑफ जीडीपी। अब यूएसए जैसे जो देश हैं वहां पे देखो ज़्यादातर लोगों का ना इंश्योरेंस होता है, परिवार में कोई बीमार भी हो जाए तो चूंकि इंश्योरेंस होता है, इंश्योरेंस कंपनी पैसा देती है इलाज का, अपनी जेब से पैसा नहीं भरना पड़ता, ये फायदा होता है इंश्योरेंस का। बट चूंकि इंडिया में हेल्थ इंश्योरेंस की पेनिट्रेशन काफ़ी कम है, इस वजह से इंडिया में 60% हेल्थ एक्सपेंडिचर जो होता है वो तो देखो आउट ऑफ पॉकेट होता है।
आउट ऑफ पॉकेट मतलब कोई प्रकार का इंश्योरेंस नहीं है, घर का सदस्य बीमार हो गया तो अपनी जेब से पैसा भरना पड़ता है, कोई प्लानिंग नहीं थी, उसकी जेब से पैसा भरना पड़ रहा है, ऐसे एक्सपेंडिचर को कहा जाता है आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर, यानी कोई इंश्योरेंस नहीं था और जेब से पैसा भरना पड़ा हेल्थ पर। इवन देखो इंडिया में जो प्राइवेट हेल्थ सेक्टर है ना, वो भी बहुत ज़्यादा पुअरली रेगुलेटेड है। काफ़ी हॉस्पिटल्स ऐसे हैं जो मनमाने दाम वसूलते हैं और सबसे ज़्यादा नुकसान किसको होता है? गरीब लोगों को। इसके बाद देखो ध्यान देने वाली बात पता है क्या है, सरकार ना हेल्थ सर्विसेज को प्रोवाइड करने में भी ये एज्यूम कर लेती है कि देश के हर एक हाउस होल्ड में इंटरनेट फैसिलिटी है, देश के हर एक हाउस होल्ड में स्मार्ट डिवाइस है। सरकार ये एज्यूम करती है। कैसे? तभी तो सरकार ने ये बोला है कि वैक्सीनेशन के लिए आप कोविन प्लेटफॉर्म पे या फिर आरोग्य सेतु एप्लीकेशन पे रजिस्टर करवाइए। अरे भैया, क्या सारे नागरिक इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं? क्या सभी के पास स्मार्ट डिवाइसेस हैं? आपने तो एज्यूम कर लिया कि है सबके पास में और वो कोविन पे अपने आप को रजिस्टर करवाएंगे। कितना गलत है। ऊपर से कोविन प्लेटफॉर्म सिर्फ इंग्लिश में है। नेक्स्ट पॉइंट, चूंकि देखो अभी वैक्सीन्स की देश में काफ़ी ज़्यादा कमी है, खास करके 18 से 44 के बीच जो एज ग्रुप है उनके लिए वैक्सीन के स्लॉट्स नहीं मिल पा रहे हैं। लेकिन कुछ टेकीज ऐसे हैं, मतलब जिनको टेक्निकल नॉलेज होती है, उनको पता है वेबसाइट कितने बजे अपडेट होती है, तो वो उसी समय ओपन करते हैं और वैक्सीन के जो स्लॉट्स हैं वो बुक कर लेते हैं। राइटर का पॉइंट ये है कि जो लोग जिनको टेक्निकल नॉलेज है वो आसानी से स्लॉट्स बुक कर लेते हैं। अब उनका मुकाबला ऐसे लोगों से होगा जिनको इंटरनेट मुश्किल से चलाना आता है, उनको तो कभी वैक्सीन का स्लॉट मिलेगा ही नहीं अगर वैक्सीन की कमी रही तो, क्योंकि वो तो बेचारे जब भी देखेंगे उन्हें वैक्सीन बुक ही मिलेगी। ये भी बड़ी दिक्कत है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट दिया जाता है राइटर के द्वारा। देखो अभी जैसे दिल्ली में या फिर दूसरे शहरों में एसेंशियल जो दवाइयाँ हैं या फिर जैसे ऑक्सीजन के सिलेंडर्स हैं, ऑक्सीजन है, उनकी कमी देखने को मिली। तो सरकार का सॉल्यूशन पता क्या होता है? एप्लीकेशन बना देते हैं। हाँ, हम एप्लीकेशन बना रहे हैं, इससे सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। कमाल कर दिया। चीज़ों की कमी है, चीज़ों की लोग जमाखोरी कर रहे हैं, उन पे आप इतनी ज़्यादा एग्रेसिवली जो कार्रवाई करनी चाहिए उतनी एग्रेसिवली कार्रवाई नहीं कर रहे हो, लेकिन आपने एज्यूम कर दिया कि एप्लीकेशन बनाओगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। और बात वही आ जाती है, क्या सभी लोग एप्लीकेशंस इस्तेमाल करते हैं? नहीं करते। इसके अलावा देखो कंसर्न ये भी है, अभी वैक्सीनेशन के लिए सरकार ने आधार कार्ड को अनिवार्य किया है वैक्सीनेशन के लिए। और एक प्रोजेक्ट है जिसके बारे में आपको पता होगा, डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोजेक्ट।
इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत क्या है, हर एक सिटीजन की एक हेल्थ आईडी होगी और उस हेल्थ आईडी की सहायता से, मान लीजिए कोई पर्सन है ए, उसकी हेल्थ आईडी कुछ ऐसे है, नंबर में है, तो ए की इस हेल्थ आईडी से पास्ट का सारा रिकॉर्ड सामने आ जाएगा कि पास्ट में ए को कौन कौन से डिजीज ने परेशान किया है, कहाँ कहाँ पे एडमिट करवाने की आवश्यकता पड़ी थी, पास्ट में कौन से टेस्ट करवाए हैं। ए का सारा हेल्थ रिकॉर्ड एक्सेस किया जा सकता है हेल्थ आईडी की सहायता से। हालांकि देखो अभी ये डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोजेक्ट जो है वो मैंडेटरी नहीं है, लेकिन शुरू में तो सरकार ने आधार कार्ड भी बोला था कि मैंडेटरी नहीं है, बाद में धीरे धीरे सरकार ने चीज़ों के लिए आधार कार्ड को कंपलसरी करना स्टार्ट कर दिया। तो फ्यूचर में सरकार इस डिजिटल हेल्थ आईडी को भी सबके लिए कंपलसरी कर सकती है। अभी राइटर का कंसर्न ये है कि इस महामारी की सिचुएशन में सरकार डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोजेक्ट को पुश कर रही है और ये जो डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोजेक्ट है ना, ये आधार कार्ड से लिंक्ड है। कल को यूं भी हो सकता है कि इस डिजिटल हेल्थ आईडी प्रोजेक्ट का जो डेटा है वो प्राइवेट कंपनीज के हाथ में लग जाए, खास करके इंश्योरेंस कंपनीज के हाथ में। तो इंश्योरेंस कंपनीज जो हैं फिर वो गरीब लोगों को या तो उनसे हाई प्रीमियम वसूलेगी हेल्थ पॉलिसी के लिए, या फिर उनके प्रीवियस हेल्थ रिकॉर्ड्स को दिखा के बोलेंगे कि नहीं आपको पहले से ये डिजीज़ था या फिर इससे साथ लगता डिजीज़ था, इसलिए हम आपको इंश्योरेंस का फ़ायदा नहीं दे सकते। मतलब जो हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज हैं वो इस प्रोजेक्ट की डेटा की सहायता से गरीब लोगों को परेशान करने का काम करेंगी। लास्ट में आर्टिकल में कहा जाता है, देखो 10 साल पहले जब आधार का प्रोजेक्ट आया था ना, तो उस समय भी बहुत सारे एक्सपर्ट्स ने कंसर्न्स रेज किए थे कि भैया इस प्रोजेक्ट के आधार पर आप वेलफेयर सर्विसेज प्रोवाइड करोगे तो बहुत से लोग वंचित रह जाएंगे, और वही हुआ। अभी भी सरकार ऐसी ऐसी एप्लीकेशंस लॉन्च करती है, Aarogya Setu, Aadhaar, digital health IDs, इनसे बहुत से लोग बेसिक हेल्थ सर्विसेज को एक्सेस करने से वंचित रह जाते हैं। तो अनटिल अनलेस आप बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव नहीं करोगे ना, जैसे डॉक्टर्स की संख्या को इंक्रीज करना, वार्ड स्टाफ, नर्सेज, इनकी संख्या को इंक्रीज करना, बेड्स, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर्स, इनकी संख्या को इंक्रीज करना, जब तक आप ये नहीं करोगे इन एप्लीकेशंस को लॉन्च करने का कोई फायदा नहीं है। और आपको जो मेडिकल माल प्रैक्टिसेस होती हैं, जैसे एम्बुलेंस वाले, कई एम्बुलेंस वाले दो दो किलोमीटर के लिए बीस बीस हज़ार रुपये वसूल रहे हैं, आप इन मेडिकल माल प्रैक्टिसेस पे एग्रेसिवली लगाम लगाओ, एग्जाम्पल सेट करो। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया डिजिटल वर्ल्ड में इनइक्वालिटीज से संबंधित। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल Israel में इजरायली पुलिस और पैलेस्टीनियन प्रोटेस्टर्स के बीच चल रहे क्लैशेस से संबंधित हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो Israel और पैलेस्टीन के बीच जो डिस्प्यूट है ना, उसका केंद्र बिंदु है जेरूसलम सिटी। जो ये जेरूसलम सिटी है ना, ये मुस्लिम्स के लिए, ज्यूज़ के लिए, क्रिश्चियंस के लिए, सबके लिए काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। अभी किसका आधिपत्य है इस जेरूसलम सिटी के ऊपर? देखो 1948 में इस सिटी का जो वेस्टर्न पार्ट था वो Israel ने कैप्चर कर लिया था। उसके बाद 1967 में जब सिक्स डे वार हुआ तो ईस्टर्न पार्ट भी Israel के द्वारा कैप्चर कर लिया गया। तो अब ये पूरी जो सिटी है ना, ये Israel के कंट्रोल में है और Israel कहता है इस सिटी पर सिर्फ हमारा हक है और किसी का नहीं है। जबकि पैलेस्टीन का ये मानना है इस सिटी का जो ईस्टर्न पार्ट है ना, वो पैलेस्टीन की राजधानी होगा और सिटी का जो ईस्टर्न पार्ट है वो पैलेस्टीन का पार्ट होना चाहिए, है नहीं, अभी Israel के कंट्रोल में है। जबकि पैलेस्टीन की मांग ये है इस सिटी का जो ईस्टर्न पार्ट है उस पर पैलेस्टीन का कंट्रोल होना चाहिए और ये पैलेस्टीन की राजधानी होनी चाहिए, है नहीं, अभी कंट्रोल Israel का है, Israel के पास है ईस्टर्न पार्ट, मांग रहा है पैलेस्टीन। अभी के स्टेटस के हिसाब से देखो ज़्यादातर देशों ने Israel का जो क्लेम है जेरूसलम सिटी के ऊपर वो रिकॉग्नाइज नहीं किया है। ज़्यादातर देश यही मानते हैं कि Israel और पैलेस्टीन के बीच जब फाइनल सेटलमेंट होना, उसी के तहत जेरूसलम सिटी को लेकर जो विवाद है उसे सुलझाया जाए। लेकिन Israel जो है वो फोर्स की सहायता से स्टेटस को को मेंटेन की हुई है, यानी फोर्स की सहायता से Israel ने पूरी जेरूसलम सिटी पर अपना जो कंट्रोल है वो मेंटेन रखा है। जब देखो ट्रंप की सरकार आई, यानी ट्रंप राष्ट्रपति बने यूएसए के, तो फिर ट्रंप का तो खुला समर्थन हासिल था Israel को। तो Israel ने ईस्टर्न पार्ट में भी, जेरूसलम के ईस्टर्न पार्ट में जिस पर हक जताया जाता है पैलेस्टीन के द्वारा, वहां पर जूइस की जूस की सेटलमेंट्स को इंक्रीज करना स्टार्ट कर दिया। वहां पे ऑलमोस्ट अभी दो लाख बीस हजार के आसपास जूस रहते हैं ईस्टर्न पार्ट में। तो एक आरोप ये है पैलेस्टीन का कि ईस्टर्न पार्ट में इतने ज़्यादा जूस की संख्या इंक्रीज हो गई है, इसकी वजह से पैलेस्टीन के लोगों को जगह नहीं मिल पा रही है, इलीगल कॉलोनीज काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं और बहुत सारे घर तो ऐसे हैं जो गिर सकते हैं, मतलब इतना क्राउडेड एरिया हो गया है ईस्टर्न पार्ट। अभी देखो जो क्लासेस चल रहे हैं ना, किस वजह से चल रहे हैं? जब रमज़ान का महीना स्टार्ट हुआ तो शुरुआत में इजरायली पुलिस ने ओल्ड सिटी में एक गेट है, डमास्कस गेट, डमास्कस गेट के पास गैदरिंग पर रोक लगा दी। जबकि पैलेस्टीन का आरोप यह है कि रमज़ान के महीने में दमास्कस गेट के पास गैदरिंग होती है मुस्लिम्स की, ये जानते हुए भी इजरायली पुलिस ने दमास्कस गेट के पास गैदरिंग पर रोक लगा दी। शुरू में फ्लैश पॉइंट ये था।
तो देखो फ्लैश पॉइंट था, उसकी वजह से टेंशन्स तो क्रिएट हो ही रही थी। इसके बाद क्या हुआ, एक ऐसी न्यूज़ निकल के आई कि ईस्टर्न पार्ट से, जेरूसलम सिटी का ईस्टर्न पार्ट जिस पर पैलेस्टीन हक जमाता है, वहां से कुछ पैलेस्टीनियन फैमिलीज को रिमूव किया जा रहा है। उसके बाद टेंशन्स और ज़्यादा बढ़ गई, जबकि इजरायली पुलिस का ये कहना था ये सिर्फ ज्यूज़ का और पैलेस्टीन की फैमिलीज का आपस में रियल एस्टेट का विवाद है, इसमें इजरायली पुलिस का कोई लेना देना नहीं है। लेकिन चूंकि पहले से टेंशन्स थी तो टेंशन्स और ज़्यादा बढ़ गई जब ये खबर निकल के आई कि ईस्टर्न पार्ट से कुछ पैलेस्टीनियन फैमिलीज को रिमूव किया जा रहा है। इसके बाद दो दिन पहले क्या हुआ, देखो ईस्टर्न पार्ट में ही एक पहाड़ी है, जेरूसलम का जो ईस्टर्न पार्ट है वहां पर एक पहाड़ी है और पहाड़ी के ऊपर एक मस्जिद है अल अक्सा। वो जो मस्जिद है ना, मुस्लिम्स के लिए तीसरा सबसे पवित्र स्थल है, मक्का और मदीना के बाद तीसरी सबसे ज़्यादा पवित्र साइट है अल अक्सा मस्जिद। और इसी पहाड़ी के ऊपर एक वाल्ड सिटी है, मतलब दीवार है जो ज्यूज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा पवित्र है, और वहीं पर ज्यूज़ का माउंट टेम्पल है। ये पूरा कंपाउंड है पहाड़ी के ऊपर, और पहाड़ी के ऊपर जो ये कंपाउंड है इसमें अल अक्सा मस्जिद है जो मुस्लिम्स के लिए तीसरा सबसे पवित्र स्थल है अर्थ पर। और इसी कंपाउंड में एक वाल है, माउंट टेम्पल है, जो ज्यूज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो ये जो पूरा कंपाउंड है ना, ये किसके द्वारा गवर्न किया जाता है पहाड़ी के ऊपर है तो वैसे ये ईस्टर्न पार्ट में, जबकि पूरी सिटी को ही Israel के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, लेकिन इस कंपाउंड को गवर्न किया जाता है, कस्टोडियन है इस कंपाउंड का जॉर्डन। और एक जैसे हमारे देश में वक्फ बोर्ड है ना, तो वहीं पर एक वक्फ बोर्ड के द्वारा ये जो पूरा कंपाउंड है जिसमें मस्जिद भी है, माउंट टेम्पल भी है, वो गवर्न किया जाता है। और यहाँ पर सिर्फ मुस्लिम्स को आने दिया जाता है, दूसरे वर्शिपर्स को, दूसरे धर्मों के वर्शिपर्स को यहाँ पे नहीं आने दिया जाता। लेकिन देखो हो क्या रहा है, पिछले कुछ सालों से इजरायली पुलिस के साथ यहाँ पे वर्शिपर्स काफ़ी आ रही हैं, क्योंकि यहाँ पे इसी कंपाउंड में माउंट टेम्पल है जो ज्यूज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा पवित्र है, इसीलिए इजरायली पुलिस के साथ काफ़ी वर्शिपर्स यहाँ पर आने लगे हैं। जो पसंद नहीं है पैलेस्टीन के लोगों को, उनको ये लगता है क्योंकि अब ज्यूज़ भी ज़्यादा इस कंपाउंड में आने लगे हैं, इसलिए धीरे धीरे Israel इस पहाड़ी पर भी कब्जा कर लेगा और ये पूरा जो कंपाउंड है इस पर Israel का कंट्रोल हो जाएगा। ये पैलेस्टीन के लोगों को डर लगता है, इसलिए उनको ये अच्छा नहीं लगता कि ज़्यादा ज्यूज़ इस कंपाउंड में आते हैं।
और जबकि Israel का आर्गुमेंट ये है कि ये जो कंपाउंड है सभी वर्शिपर्स के लिए ओपन कर देना चाहिए, आप कोई कंडीशन मत लगाओ, सिर्फ मुस्लिम्स यहाँ पे आ सकते हैं, दूसरे लोग यहाँ पे नहीं आ सकते हैं। तो अभी हुआ क्या है, इसी कंपाउंड में क्लैशेस देखने को मिले हैं। जो ये कंपाउंड है ना जिसमें माउंट टेम्पल भी है और माउंट टेम्पल के साथ साथ अल अक्सा मस्जिद भी है, तो इस कंपाउंड में एक तरफ जहां प्रोटेस्टर्स की तरफ से हमला किया गया, ऐसा आरोप है इजरायली पुलिस का कि इजरायली पुलिस ऑफिसर्स पर हमला किया गया प्रोटेस्टर्स के द्वारा इस कंपाउंड से। बदले में इजरायली पुलिस ने भी आंसू गैस के गोले दागे और रबड़ की गोलियां चलाई, तो मस्जिद में काफ़ी क्लैशेस हुए, जिसकी वजह से ये जो इशू है खास करके मुस्लिम कंट्रीज में काफ़ी ज़्यादा गहरा गया है। देखो, Israel पर आरोप ये लगता है कि Israel जो है वो जेरूसलम सिटी में खास करके ईस्टर्न पार्ट में रंग भेद की नीति अपनाता है। जैसा साउथ अफ्रीका में जो वाइट माइनॉरिटीज़ की सरकार की थी ना, वो ब्लैक्स के साथ डिस्क्रिमिनेशन करते थे, वैसी ही नीति Israel के द्वारा अपनाई जा रही है। जैसे एग्जाम्पल दिया जाता है कि जेरूसलम सिटी में अगर मान लीजिए किसी ज्यू का जन्म होता है तो उसे तो सिटीजनशिप दे दी जाती है, लेकिन किसी पैलेस्टीनियन पर्सन का जन्म होता है तो फिर उसको सिर्फ परमानेंट रेजिडेंटशिप दी जाती है। हालांकि उसके पास अधिकार है कि वो सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन वो करता नहीं है क्योंकि वो इजरायली कंट्रोल को स्वीकार करता नहीं है। इसलिए पैलेस्टीन का वो पर्सन जिसका जन्म होता है वो उसको सिर्फ परमानेंट रेजिडेंटशिप मिल पाती है और वो कुछ समय के लिए बाहर जाए तो उसकी परमानेंट रेजिडेंटशिप भी चली जाती है। तो ऐसी काफ़ी चीज़ें हैं जिनकी वजह से Israel पर यह आरोप लगता है कि Israel ज्यूज़ के साथ अलग से बिहेव करता है और पैलेस्टीनियन और दूसरे जो अरब मूल के लोग हैं उनके साथ अलग से बिहेव करता है। दोनों के लिए अलग अलग राइट्स हैं, डिस्क्रिमिनेशन होता है एथनिसिटी के नाम पर। तो ये अपार्थाइड है एक प्रकार से। तो देखो, ये जो अल अक्सा मस्जिद में क्लैशेस हुए, इसका मुस्लिम कंट्रीज ने क्रिटिसाइज किया। यूएसए के ऊपर प्रेशर है, यूएसए कैसा स्टैंड ले, क्योंकि बाइडन जो हैं वो तो ह्यूमन राइट्स को लेके उनका जो स्टैंड है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट था जब वो चुनाव प्रचार कर रहे थे US का प्रेसिडेंट बनने के लिए। तो लास्ट में कंक्लूजन में आर्टिकल में ये कहा जाता है, देखो अभी इस सिटी को लेके जो विवाद है वो इतना जल्दी सोल्व होगा ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं लगता है, लेकिन Israel जो है, Israel से अपेक्षा कम से कम ये की जाती है कि पैलेस्टीन के लोगों के साथ डिग्निटी से बिहेव करें और इसके लिए Israel पर इंटरनेशनल प्रेशर डालने की आवश्यकता है। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया। हमारी आज की डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.